खमा गणिसा, आज की वीडियो में हम कट करेंगे Kanchli k 3 parts, tuki, aad और kewda, जिसे कई लोग पेटी भी बोलते हैं या अलग-अलग तरीके से बोलते हैं। तो सबसे पहले हम कट करेंगे इस गट्टे से जो कटता है, जिसको हमारे यहाँ पर तो चिड़ी भी बोलते हैं, कई लोग kewda भी बोलते हैं, तो उसको हम कट करेंगे। तो सबसे पहले गट्टे के नीचे वाली तरफ से हम 2 इंच की मार्किंग कर लेंगे और वहाँ से सीधा इसको कट कर लेंगे।
मेरी Kanchli की जो साइज है वो 33 है और ये 32 और 34 भी पहन सकते हैं। तो यहाँ पर मैं इसकी लंबाई है चिड़ी की वो रख रही हूँ सवा चार इंच। तो सवा चार इंच पर मार्क करके यहाँ से फिर से हम सीधा इसको काट लेंगे और काटने के बाद में हम यहाँ पर 1 इंच का ये कट लगा देंगे तो हमारी चिड़ी कट के तैयार हो गई है। अब कट करते हैं Kanchli का दूसरा पार्ट, जिसे पेटी भी बोलते हैं और aad भी बोलते हैं। तो इसकी लंबाई उतनी ही लेनी है जितनी हमने चिड़ी की या केवड़े की ली है। उसकी लंबाई हमने ली है सवा चार इंच, तो इसकी भी लंबाई सवा चार इंच मैंने मार्क कर ली है। और इसकी चौड़ाई हम ले रहे हैं साढ़े पाँच इंच, या इससे थोड़ी ज़्यादा भी ले सकते हैं क्योंकि ये बाद में सिलाई के बाद में कट जाती है। तो लंबाई चौड़ाई दोनों मार्क करके मैंने इसे भी कट कर लिया है और इसके 2 पार्ट कर लिए हैं और ये चिड़ी के दोनों साइड इस तरह से लग जाएंगे। अब कट करते हैं Kanchli का तीसरा पार्ट, जिसे हम tuki बोलते हैं। तो इसकी लंबाई मैंने ली है 5 इंच, 5 या सवा पाँच इंच ले सकते हैं आप। और इसकी लंबाई और चौड़ाई दोनों बराबर ही होती है। तो यहाँ पर मैंने इसको फोल्ड कर लिया है क्योंकि 2 tuki कटेगी और उसकी लंबाई मैंने मार्क कर ली है। और अब उसको इस तरह से फोल्ड करना है कि इसका एक ट्रायंगल बनाना है और फिर इस ट्रायंगल को यहाँ से राउंड शेप देते हुए इसको कट करना है। आप चाहें तो पहले ही इसकी मार्क कर, मार्किंग कर सकते हैं चौक से, बट मैं यहाँ पर डायरेक्ट ही कट कर रही हूँ क्योंकि मेरी प्रैक्टिस बनी हुई है और मेरा शेप भी बन जाता है। बट अगर आप सीख ही रहे हैं सिलाई तो आप पहले यहाँ पर मार्क कर लेना और इसको इस तरह से कट कर लेना।
और इसको
मैंने बीच में से कट करके इसके 2 पार्ट कर दिए हैं। सो वीडियो को लाइक शेयर करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें। मिलती हूँ आपको नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए खम्मा घणी, बाय बाय, टेक केयर।